मेरे को एक इंटरनेट रेडियो में मौका मिला काम करने का, वहाँ पे मेरे को पच्चीस सौ रुपये मिले थे। यकीन मानिए साढ़े नौ बजे का टाइम होता था और मैंने कंप्यूटर ऑन किया नौ पैंतीस पे मुझे ऐसा लगता था किसी ने मुझे नशा करा दिया है। तो एक दिन वहाँ पे बैठे बैठे मैंने रेड एफएम में फ़ोन मिला दिया। तो जैसे ही गार्ड साहब ने फ़ोन उठाया, मैंने बोला हाय this side आशीष। तो उन्होंने मेरे को बोला प्राइम टाइम शो करवाने थे। तो उसके बाद मैंने काफ़ी सालों तक एक शो किया जो था कड़क लौंडे। तो एक दिन उन्होंने अपने और मेरे दोनों के हाथ जोड़े और बोला कि भाई वो रहा दरवाज़ा देखो और चले जाओ। तादाद के दिलों में घर कर रहा हूँ, मुट्ठी भर नफरतों को नज़रअंदाज कर रहा हूँ, जो मिले मोहब्बत से उन्हें सलाम कर रहा हूँ, जो सलीके से समझाएं उनका एहतराम कर रहा हूँ। ये मेरे माँ बाप की दुआएं हैं जो तुम्हारे ज़रिए उमड़ रही हैं मुझ पर, बस इन्हीं मुस्कुराहटों के चलते मैं चल रहा हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। ये कौन सी वाली तालियां, नान वाली तालियां हैं या फिर ये तारीफ में बजाई गई हैं? खैर, मेरा नाम है RJ Ashish, आप मुझे सुनते हैं 104.8 ishq fm पे सुबह सात से ग्यारह Delhi में। इसके अलावा इंस्टाग्राम पे कुछ लोग मुझे बर्बाद अलाद के नाम से जानते हैं, कुछ लोग चुड़ैल आदमी के नाम से जानते हैं, तो कुछ लोग हे भगवान नान ताली के नाम से जानते हैं। मेन मुद्दा जो रहता है वो रहता है आपको हंसाने का, एंटरटेन करने का, कई बार आपसे गुफ्तगू करने का, तो वो पूरा हो जाता है। और सच्ची बात ये है कि कलाकार की जो खुराक होती है वो ये तारीफ़ें ही होती है, तालियां ही होती हैं, तो वो मिल जाती हैं, पेट भर जाता है, दिखने में भी हम फिर ओके लगते हैं। तो मेरा नाम है आशीष और मेरी पैदाइश है Delhi की, born and brought up in Delhi, लेकिन Himachal प्रदेश से हैं। मतलब ये समझ लीजिए कि Delhi को मतलब पी गए जितने भी मार्केट्स हैं जहाँ पर किस तरीके के लोग हैं उनको ऑब्जर्व करना, ये हमेशा से मेरे को बचपन से ही पसंद था। और अब अपने सफ़र की अगर मैं बात बोलूँ तो बचपन में माँ कहा करती थी, टोक देती थी, और मुझे लगता भी ऐसा ही टोकती थी कि कभी भी अपने गुरु की नकल नहीं लगाते। लेकिन एक्चुअल में शुरुआत वहीं से हुई थी। थर्ड क्लास में था मैं, थर्ड स्टैंडर्ड में था, जब हमारी एक मूर्ति मैम थी, साउथ इंडियन थी, तो बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही प्यारी, स्ट्रिक्ट भी बहुत थी, तो मैं उनकी थोड़ी सी नकल लगा लिया करता था। क्या कर रहे हो आशीष, बहुत गलत बात है, तुम्हारे पापा को बुलाएंगे हम, बहुत गलत है, पीटीएम में पापा आए थे, इस बार बुलाएंगे पापा को तुम्हारे, तभी तुम ठीक होगे। तो वो जब इस तरह की बातें बोलती थी तो मेरे को बड़ी हंसी आती थी, तो मैं थोड़ा सा you know उनकी एक्टिंग करने की कोशिश करता था, नकल भी नहीं बोलूंगा, एक्टिंग करने की कोशिश करता था। फिर हमारे घर पे लगा एम टी एन एल का फ़ोन, लैंडलाइन होते थे। अच्छा, एक चीज़ मैं यहाँ पे बोलना चाहूँगा, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि मैं एटीज़ में पैदा हुआ, क्योंकि उस टाइम में ना हमें जो चीज़ें मिली उसकी कदर बहुत थी यार। जैसे फ़ोन लगा था ना, तो मतलब पूरी बिल्डिंग में सबको पता था कि इनके घर पे फ़ोन लगा है, तो फ़ोन के नीचे एक मैट होता था, उसके ऊपर भी एक मैट होता था, आस पड़ोस के लोगों को भी नंबर दे दिया करते थे हम कि अगर आपके किसी रिलेटिव को, रिश्तेदार को नंबर देना तो हमारा नंबर दे दो, कोई बात नहीं, बात कर लेना। तो वो अपनापन था, कदर थी। तो जब फ़ोन लगा तब मैंने प्रैंक कॉल्स करने शुरू कर दिए, थोड़े थोड़े से वो करते थे। बेसिकली अपनी मासी को कि आपका बिल जो है आठ हज़ार रुपये का, और वो ऐसे हो जाती थी ये आठ हज़ार रुपये का बिल कहाँ से आ गया, तो ऐसी मस्तीबाजी करते रहते थे। तो ये चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा।
और फैक्ट की बात बताऊं तो मेरे को स्कूल ख़त्म होते होते तक भी मेरे को अंदाज़ा नहीं था कि मुझे करना क्या है। आ, लग रहा था शायद फैशन डिज़ाइनिंग करेंगे, लग रहा था फिर शायद होटल मैनेजमेंट करेंगे। फिर एक दिन मेरी माताश्री मेरे पास आई और कहती कि यार वो ना तू कैमरे पे बहुत अच्छा लगेगा, कुछ जर्नलिज्म का या कुछ ऐसे कर सकता है। मैंने बोला मॉडलिंग, कि नहीं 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 उतना भी अच्छा नहीं है, लेकिन अगर जर्नलिज्म का कुछ कर सके तो। मैंने कहा चलो ठीक है। और वही एक सब्जेक्ट था जिसके मैंने फॉर्म भरे नहीं थे, लेकिन किसी तरह से हो गया। तो जब हुआ उसके बाद भी मेरे को लगा नहीं था मैं क्या करूँगा। तो कहीं पे ऐसे मैंने जॉब शुरू कर दी। तो एक न्यूज़पेपर का एक सिंडिकेशन डिपार्टमेंट था, ठीक ठाक था। वहाँ से मेरे को कहीं और ऑफ़र आया किसी न्यूज़ पोर्टल का, वहाँ पे अच्छी सैलरी थी। दो हज़ार नौ की बात बताऊँ तो मैं तीस पैंतीस हज़ार रुपये मेरे ख्याल से सैलरी थी। लेकिन यकीन मानिए साढ़े नौ बजे का टाइम होता था और मैंने कंप्यूटर ऑन किया नौ पैंतीस पे मुझे ऐसा लगता था किसी ने मुझे नशा करा दिया है, मैं खो जाता था। और मैं बीस बीस पच्चीस बीस पच्चीस मिनट के ब्रेक पे चला जाता था नीचे कहीं पे भी घूमने फिरने के लिए, और वो पाँच छः ब्रेक्स होते थे। तो एक दिन उन्होंने अपने और मेरे दोनों के हाथ जोड़े और बोला कि भाई वो रहा दरवाज़ा देखो और चले जाओ। अब ये वही टाइम था जब ज़िंदगी में पहली बार मैंने बस से भी ट्रैवल करना शुरू किया था। ब्लू लाइन होती थी, जितने भी Delhi वाले वो जानते होंगे, ब्लू लाइन हुआ करती थी। तो एक बार एक मेरे को ऐसे नींद आ रही थी कि मेरा साथ वाला फ़ोन भी निकालने की कोशिश कर रहा था, मेरा कोई ऐसा पैसेंजर था ना। मुझे उस टाइम पे ये बात चुभी ना मेरे को आज चुभती है। इनफैक्ट आज ये चीज़ मेरे को अच्छी लगती है, क्योंकि जब आपको कुछ इस तरीके के हालात मिलते हैं ना, तब एक्चुअली में आप शाइन करते हो। तब मैंने रेडियो सुनना शुरू किया। तो सुबह जाते वक्त मैं सुना करता था अनंत और सौरभ साहब हुआ करते थे उनको, और शाम को आते वक्त मैं सुनता था rj nawed को। तो जब मैं नावेद को सुनता था तो मुझे लगता था यार ये चीज़ तो मैं भी कर सकता हूँ यार, प्रैंक कॉल तो मैं भी करता हूँ। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ मैं बोलना चाहूँगा कि कभी भी आप किसी से इंस्पायर होते हैं ना, तो आप उसकी नकल मत कीजिए। अगर आपको कोई चीज़ अच्छी लगी तो उसको अप्रिशिएट कीजिए, कॉपी मत कीजिए। समझ रहे मेरी बात को? कई बार क्या होता है कि आपको कोई चीज़ पसंद आती है ना, तो आप सोचते हो कि मैं इसको करता हूं, लेकिन जिसने करी, क्या आपने उनको उस चीज़ के लिए बधाई दी, क्या बोला कि ये बहुत ही बढ़िया है? उसका श्रेय उनको जाना चाहिए। तो कॉपी नहीं कीजिए, इंस्पायर है बहुत अच्छी बात है। जैसे फॉर एग्जाम्पल rj sayema का एक शो हुआ करता था पुरानी जीन्स, रात को, मुझे बेहद पसंद है, पसंद था, अब तो आता नहीं है खैर, लेकिन पसंद बहुत था, लेकिन मैं कभी भी उसको टच नहीं करना चाहूँगा, क्योंकि जो जैसा मैंने सुना मेरे को वैसे ही अच्छा लगा। तो आप भी अगर एक छोटी सी बात कभी समझ सके तो कहने वाला भी है कि always try to be original, be yourself. जो आप हैं आप खुद को अपने दूसरों के सामने लेकर आइए, बजाय दूसरों को कॉपी करने के, ठीक है। तो फिर वो सिलसिला शुरू हुआ, तो मेरे को एक इंटरनेट रेडियो में मौका मिला काम करने का। वहाँ पे मेरे को पच्चीस सौ रुपये मिले थे और मेरी सैलरी जो पिछले जॉब में थी वो थी मेरे ख्याल से तीस पैंतीस हज़ार कुछ की। और फिर वहाँ वो करा, थोड़ा सा सीखा। उसके बाद फिर वहाँ पे भी कुछ कुछ बातचीत हो गई तो फिर मैंने स्विच कर लिया। आ, अब मैं एक एडवर्टाइजिंग एजेंसी में काम करने लगा था, लेकिन वहाँ पे दिल नहीं लग रहा था मेरा। तो एक दिन वहाँ पे बैठे बैठे मैंने रेड एफएम में फ़ोन मिला दिया। तो मैंने बोला, थोड़ी सी ना एक्टिंग करते थे कि जैसे पता नहीं कौन है। तो जैसे ही गार्ड साहब ने फ़ोन उठाया, मैंने बोला hi this side Ashish, may I talk to the programming head of the you know the station, ऐसे ऐसे करके नाटकबाजी करी थोड़ी सी। तो उन्होंने बोला हाँ जी मैं बात करा देता हूँ। तो मैंने उनको बताया कि मैं मुद्रा एडवर्टाइजिंग में हूँ। तो हालांकि मैं दो महीने के लिए था, था मैं वहीं पे ही। तो पता नहीं क्या क्लिक हुआ, उन्होंने मेरे को बोला, Pallavi was there on the line. तो उन्होंने बोला कि ठीक है साढ़े सात बजे आ जाओ। मैं सवा सात बजे पहुंच गया, बात बात हुई। अब यहाँ से क्या था कि पच्चीस सौ की नौकरी लगी, फिर दोबारा से एक अच्छी नौकरी लग गई थी मुद्रा में, गुड सैलरी वाज है। अब मेरे को इंटर्नशिप करनी थी रेड में। अब मेरे को रेड एफएम में मौका मिला था बट एज एन इंटर्न। तो ये इंटर्नशिप जो थी, ये इसमें कोई पैसा इन्वॉल्व नहीं था। हाँ, लेकिन ये था कि सीखने को बहुत कुछ मिलता, क्योंकि मैं खुराफाती नितिन जो है उनका इंटर्न था और उनके शो को मतलब देख रहा था। और उसके अलावा मतलब पैसा कोई इन्वॉल्व नहीं था, जिसके जिसके लिए मेरे को कोई मलाल भी नहीं था कि क्यों नहीं दे रहे, बिकॉज उसके बाद ये था कि छः सात महीने अच्छे से काम करोगे, आठ महीने अच्छे से काम करोगे, प्रूफ कर दोगे अपने आप को, तो जॉब तुम्हारी है। तो इतना काफ़ी था मेरे ख्याल से। जो मेरी बॉस थी पल्लवी गुप्ता, उनसे बहुत कुछ सीखने को मिला, बहुत कुछ करने का मौका मिला। तो पल्लवी हमेशा मेरे को कहती रहती थी कि यार आशीष वीडियोस बना ले, वीडियोस पोस्ट कर दे। तो मैं कहता था यार आरजे हैं, radio jockey हैं, क्या जरूरत है, ठीक है कर लेंगे जब करना होगा। तो उनकी बात मैंने काफ़ी टाइम नहीं मानी। पाँच साल पहले उन्होंने मेरे से बोला था, तो दो साल पहले मैंने वीडियोस बनानी शुरू करी, तो उसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा, फिलहाल के लिए रेडियो के बारे में बता देते। फिर उसके बाद अब यहाँ पे आरजे नहीं बन पा रहा था मैं, शो नहीं मिला था, तो मेरे को एक कंसल्टेंसी से मेल आता है कि Delhi में आरजे की रिक्वायरमेंट है, क्योंकि मेरी एक ये भी जिद थी कि मेरे को Delhi में ही आरजे बनना है, Delhi छोड़ के नहीं जाऊंगा क्योंकि मैं Delhi में हूँ। तो कहीं से आया, वो था रेडियो सिटी 91.1। अगेन वहाँ पे दो लोग मिले मेरे को, बहुत ही बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारे, कार्तिक कल्ला साहब और दूसरी गिनी, जिनको आज आप आरजे गिन्नी के नाम से भी जानते हैं। तो उनसे भी बहुत कुछ सीखा। एक चीज़ जो मैंने सीखी कि हम हमारे पास ना बहुत सारी चीज़ें होती हैं लोगों को दिखाने के लिए, मेरे पास ये कैरेक्टर भी है, मेरे पास वो कैरेक्टर भी है, तो हम सारे कैरेक्टर्स देना चाहते हैं। तो मैंने उनको ना बहुत सारे कैरेक्टर्स दिए कि मैं शो पे ये भी करूँगा, ये भी करूँगा, ये भी करूँगा। तो उन्होंने उस टाइम पे मेरे को बोला कि आशीष, लोग ना आशीष को सुनने के लिए आ रहे हैं, किसी भी मिमिक्री आर्टिस्ट को नहीं। तो आप में से मिमिक्री करना गलत नहीं है, लेकिन अगर आप रेडियो पे हैं तो आप RJ Ashish को सुनना चाहते हैं, RJ Ashish कैसा है, उसकी बात क्या है। तो जितने भी लोग इस टाइम पे अगर रेडियो करना चाह रहे हैं, आ, सोच रहे हैं कि क्या करें क्या ना करें, तो बी योरसेल्फ, और साथ ही साथ आपका क्या नजरिया किसी चीज़ को लेकर के, आपकी पर्सनैलिटी क्या है, उसको समझने की कोशिश कीजिए। ठीक है, अपनी आवाज़ रखिए, उसी पे काम कीजिए। तो रेडियो सिटी पे मौका मिला, फिर पल्लवी का एक दिन कॉल आता है कि रेड आएगा वापस, तो मैंने कहा हमारा तो घर की तरह है, बता दो। तो फिर 11 टू 2 का मैंने शो किया। उस टाइम पे पल्लवी थी जो मेरे को बार बार ये कहती थी कि तेरे से प्राइम टाइम शो कराना है। तो ये एक विश्वास था। देखो, घर वाले आपके हमेशा सपोर्ट करते हैं और भगवान की दया से मुझे मेरे घर वालों ने बहुत सपोर्ट किया। Every one, every one of them. मैं अपने घर से एक यूनिक प्रोडक्ट निकला हूँ। तो लेकिन घर वालों से हटके भी अगर कोई आपको सपोर्ट करे तो दैट मीन्स अ लॉट। तो उन्होंने मेरे को बोला प्राइम टाइम शो करवाने थे से। तो उसके बाद मैंने काफ़ी सालों तक एक शो किया जो था कड़क लौंडे। तो हाल फिलहाल में जो जोड़ी थी हमारी वो थी किस्ना और आशीष की। तो वो काफ़ी सालों तक करा। फिर एक और बार मेरे को मौका मिला एक नया रेडियो स्टेशन ज्वाइन करने का, दैट इज़ 104.8 ishq FM। तो यहाँ पे मैं मॉर्निंग शो करता हूँ सुबह 7 से 11, आप लोग मुझे सुनते हैं। तो जर्नी तो ये रही। अच्छा, थोड़ी सी देर पहले मैंने बात करी थी डिजिटल की, कि कैसे मेरी बॉस कहा करती थी कि वीडियोस बनाया कर, और ये मैं उनको बोल देता था कि वी आर आरजेस, क्या ठीक है बना लेंगे क्या है। लेकिन रेडियो का तो आपको पता चल गया, बी योर सेल्फ, ऑब्जर्व जितना ज़्यादा कर सकते हो लोगों को ऑब्जर्व करो और उसके बाद माइक पे जाओ। अब यही चीज़ आपको जो है रेडियो से हटके डिजिटल में भी काम आती है, क्योंकि मैं जो कुछ भी करता हूँ डिजिटली, सोशल मीडिया पे, इंस्टाग्राम पे जो वीडियोस बनाता हूँ, वो सारी की सारी ऑब्जर्वेशन ही है। जो आप देखते हो ना, ताली नान ऐसे जो बनने लग पड़ते हैं, फिर मेरे पिताजी की आवाज़ आती है, बर्बाद औलाद इसके सिंघाड़ों में आग लगा दूंगा तो कभी बहा दूंगा तो कभी चूर चूर कर दूंगा। तो ये कहीं ना कहीं हर घर में आपको ये लोग मिलेंगे, इसीलिए आप भी रिलेट कर पाते हैं कि झिंगूर के टॉयलेट से पेट्रोल डीजल बन सकता है कभी, ये कैसी बातें करते हैं। लेकिन हमारे बाप इस तरह के डायलॉग्स बोलने के आ, वो हैं, काबिल हैं, और वो बोल भी देते हैं। तो बात ये हुई थी कि मैं ishq FM में आ गया था। मेरा सुबह 7 से 11 का शो होता था। उसके बाद हमने कभी पोहा खाया, कभी दलिया खाया, कभी डोसा खाया और उसके बाद फ्री हो गए। तो मैं और मेरा प्रोड्यूसर जो था आरिश, इसका भी बहुत रोल रहा है मेरे साथ, तो वीडियोस बनाने चले जाते थे। तो मेरी जो बॉस थी उनका एक कहना था, कंसिस्टेंसी इज द की. तो पहले जब मैं शाम का शो करता था 5 से 9 का, तब मेरे पास टाइम नहीं था। तब मैं थोड़ा सा ना राजा टाइप में अपने में रहता था। सुबह उठे, रॉकी रंधावा देखा है ना आपने, सुबह उठे जिम गए, मतलब ज़्यादा कुछ जिम नहीं कर पाए हम, लेकिन फोटोज़ अच्छी आ जाती थी और टी शर्ट्स अच्छी होती थी, तो पेट अंदर ज़बरदस्ती करना नहीं पड़ता था, जो मैंने इतनी देर से कर रखा है आपको पता भी नहीं चला। <laughs> तो, तो वो हो जाता था। फिर अपने ऑफिस गए, शो किया, वापस आ गए। तो यहाँ पे अब मेरे पास बहुत टाइम था, तो मुझे लगा कि यार ठीक है, एक स्टेशन भी बदला है, डिजिटली भी प्रेजेंस होनी चाहिए। तो मैंने वीडियोस बनाना शुरू करा, शुरू करा, शुरू करा। आ, हर दूसरे दिन पोस्ट करना, फिर हर रोज़ पोस्ट करना, फिर बीच में ऐसा हो गया क्रांतिकारी सा कि एक दिन में 2 पोस्ट करेंगे।
तब पता नहीं दिखाई नहीं दिया, लेकिन कोई शख्स आया, उसने मेरे कंधे पे हाथ रखा, बेटा बस ज़्यादा भी मत उछलो, आराम से। तो कहने वाला है कि वीडियोस लेकिन पोस्ट करता रहा। तो करते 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 लोगों का इतना प्यार मिला, इतना प्यार मिला कि आज मैं बारह हजार फॉलोअर से साढ़े सात लाख पे हूं। तो जोर से बजा लो। <laughs> तो बारह हजार फॉलोअर्स थे, वो साढ़े सात लाख पे हो गए। तो मेरे को लगता है कि कहीं ना कहीं जो वो मेरे को पहले कहती थी, पाँच साल पहले जो कहती थी कि वीडियोस बना ले, वीडियोस बना ले, तो वो मैंने जो है तब नहीं बनाई। तो लेकिन कोई बात नहीं, इसमें भी मैं आपको एक चीज़ बात बोलना चाहूँगा, शेयर करना चाहूँगा। आपसे छोटे या आपके बड़े अगर आपको आके आपके काम की तारीफ़ करना शुरू कर दें तो आप समझ लीजिए कि आप सही राह पे हैं। तो I hope आप वो सही राह को पकड़ें। बाकी और भी बहुत सारे किस्से हैं, एक किस्सा मैं रेडियो का बताना चाहूँगा क्योंकि रेडियो तो मेरा इतना ज़्यादा अजीज़ रहा है। अच्छा, एक और चीज़ मैं अभी बताता हूँ कि आजकल ना लोगों ने रेडियो को समझ लिया है कि कोई नहीं सुनता। कई बार कुछ लोग आते हैं जो बोलते हैं कि रेडियो तो ठप हो गया, अब कोई सुनता रेडियो? देखिए, रेडियो हमेशा से बहुत ही मजबूत था, मजबूत है और मजबूत रहेगा। आप किसी एक शख्स की सिर्फ आवाज़ सुन के पूरा का पूरा चित्र बना बैठते हैं, उसकी बात मानते हैं, उसकी बात से रिलेट करते हैं और आपने उसको देखा भी नहीं है। रेडियो, किसी से सुना था मैंने कि radio works like a bullet, आपने सुना सीधा दिमाग में गया। आज मैंने आपको बोला कि सोना सत्तर हजार रुपये दस ग्राम हो गया है, आपको फटाक से आ जाएगा सत्तर हजार हो गया, मतलब आपने सुन लिया बस एक बार में, आपके दिमाग में चली गई वो बात, जो कुछ भी रेडियो पे बोला वो आपके दिमाग में चली गई। तो इससे बढ़िया मीडियम और क्या हो सकता है। कभी रेडियो का अस्तित्व कभी कुछ नहीं हिला सकता। ठीक है, नई चीज़ें आएंगी, नई चीज़ें आ रही हैं, सोशल मीडिया भी आ रहा है, उनको मैं ऐसे लेता हूं कि हम देखिए परफॉर्मर्स हैं, हम कलाकार हैं, हमें मौका मिल रहा है रेडियो पे, हम रेडियो पे आ रहे हैं, कल को मौका मिलेगा टेलीविज़न पे, टेलीविज़न पे जाएंगे, आज मौका मिल रहा है सोशल मीडिया पे, वो भी बहुत अच्छी बात है, वो भी सर माथे पे। लेकिन रेडियो का अस्तित्व कोई हिला दे वो ऐसा नहीं हो सकता, उसका अपना खुद का अस्तित्व है। अच्छा, एक और चीज़ सुनने को आती है कि आरजेस तो अब खुद ही छोड़ छोड़ के जा रहे हैं। कभी भी कोई भी आरजे, कोई भी radio jockey radio नहीं छोड़ सकता और नहीं छोड़ता। हाँ, अगर उन्होंने छोड़ा होगा तो रेडियो स्टेशन छोड़ दिया होगा या फिर वो लोग छोड़ दिए होंगे और उन्होंने सोचा होगा चलो आगे मूव ऑन कर जाते हैं। अदरवाइज आप मेरे से कभी ना तो Delhi निकाल पाएंगे ना रेडियो। वो अब सीने में बस गया है, जैसे दिल धड़क रहा है वैसे ही रेडियो भी धड़कता रहेगा। और जाने से पहले।
किशोर दा का, किशोर कुमार साहब का एक गाना है। ये मूवी हम सब ने बचपन में देखी है और मैं दोबारा से बोलूँगा कि मैं शुक्रगुजार हूँ, हमने उस टाइम पे कंटेंट कंज्यूम करा और हमें मिला है जब घर के सारे लोग बैठ करके खाना खाया करते थे और दूरदर्शन पे पिक्चर लगा दिया करते थे। मिस्टर इंडिया मूवी का नाम है। अरुण भैया गाना गा रहे हैं, जिंदगी की यही रीत है, हार के बाद ही जीत है, थोड़े आंसू हैं थोड़ी हंसी, आज गम है तो कल है खुशी। तो बस इसी चीज को याद रखिएगा, नीयत अपनी साफ रखिएगा, ऊपर वाला आपकी मेहनत को देख रहा है।
इस वीडियो के बारे में अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बताएं और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना ना भूलें।